नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, स्वागत है आप सभी का। बीएससी फर्स्ट ईयर का हम पेपर कर रहे हैं सदिश कलन, और पेपर अपना यह कौन सा है, थर्ड। इसके बारे में हम दो बुक पढ़ेंगे, एक तो वेक्टर कैलकुलस और एक कौन सी कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, निर्देशांक ज्यामिति। ये दो बुक पढ़ेंगे। इसमें हमने वेक्टर बुक स्टार्ट की है। वेक्टर से आपकी दो यूनिट आएंगी और कोऑर्डिनेट से आपकी तीन यूनिट आएंगी। पिछली क्लास में हमने बेसिक पढ़ा था, जो आप इलेवन ट्वेल्थ से पढ़ गए हो, वो बेसिक चीज़ें पढ़ी थी। उसमें एक दो चीज़ें बेसिक रह गई हैं, वो अब पढ़ लेते हैं। तो बेसिक की बात करूं, हमने गुणनफल डॉट प्रोडक्ट भी पढ़ा है, क्रॉस प्रोडक्ट भी पढ़ा है, ठीक है ना। दो सदिशों के लिए पढ़ा है, यहाँ पे हम पढ़ेंगे तीन सदिशों के लिए हम किस प्रकार से कर सकते हैं, यानी अदिश त्रिक गुणनफल क्या पढ़ेंगे यहाँ से, अदिश त्रिक गुणनफल। अदिश त्रिक गुणनफल का क्या अर्थ हुआ अभी, अदिश त्रिक गुणनफल का यानी दो सदिश, दो सदिशों का सदिश गुणनफल तीसरे सदिश, तीसरे सदिश से डॉट प्रोडक्ट यानी अदिश गुणन, डॉट प्रोडक्ट यानी अदिश गुणन करांगा, वो क्या कहलाओगे, अदिश त्रिक गुणनफल कहलाओगे, अदिश त्रिक गुणनफल। इसके अदिश त्रिक गुणनफल करांगा आप, फाइनल जो को अपने रिजल्ट आओगे वो क्या होगा, एक अदिश आओगे, अदिश ही आओगे ना, तभी तो इसको क्या कहते हैं अदिश त्रिगुणनफल, सदिश गुण त्रिगुणनफल। लेकिन फाइनल जो को रिजल्ट आओ वो क्या आवे, सदिश आवे। क्लियर है यहाँ तक? तो इंग्लिश में इसको क्या बोलते हैं, scalar triple product, scalar triple product. सदिश ए, सदिश बी और सदिश सी, ये तीन आप सदिश ले लिया अभी। इन तीनों का हम क्या करेंगे, दो का क्या करेंगे, दो सदिश ले लो कौन सा भी, बी और सी ले लिया अभी यहाँ से। इनका हमने क्या करा दिया, सदिश गुणन करा दिया। अब तीसरा जो सदिश हमारा ए सदिश ए, इसका हम क्या करा देंगे, डॉट प्रोडक्ट यानी अदिश गुणन करा देंगे। तो यहां से क्या जाएगा, ए सदिश डॉट बी। इसको इस प्रकार से भी लिख सकते हैं। और इसको लिखने का तरीका क्या है, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं ना, ए क्रॉस बी और डॉट प्रोडक्ट सी, ऐसे भी लिख सकते हैं, ऐसे भी लिख सकते हैं तीनों। जो हमारा जो फाइनल जो को हम कह सकते हैं, इसका डिटर्मिनेशन किस प्रकार से करते हैं, सदिश ए, सदिश ए का हम डॉट प्रोडक्ट किसके साथ में करेंगे, बी क्रॉस सी के साथ में, बी क्रॉस सी के साथ में डॉट प्रोडक्ट करेंगे। तो इसको हम इस प्रकार से लिख सकते हैं, देखो सदिश ए, सदिश बी और सदिश सी, इसको हम क्या बोलते हैं, बॉक्स प्रोडक्ट। क्या बोलते हैं, बॉक्स प्रोडक्ट, बॉक्स प्रोडक्ट बोलते हैं। आपने पढ़ा है पहले भी, खूब सा बहुत बार पढ़ा है, यानी इलेवन ट्वेल्थ में काफ़ी बार पढ़ा होगा, तभी तो आप यहाँ तक पहुँचे। तो इनको भी आगे भी बहुत बार पढ़ना है हमें, बहुत बार पढ़ना है, इनको हमेशा रिमेंबर याद रखना है, इन चीज़ों को हमेशा याद रखना है। क्लियर है। अब इनका हम एग्जाम्पल लेते हैं, इनको सदस्यों को मान लेते हैं ए, बी और सी को, घटकों के पदों में हम इसका किस प्रकार रिजल्ट निकालते हैं वो देखो। घटकों के पदों में हमने क्या माना अभी, यहाँ से मान लिया लेट सदिश ए का मान हमने क्या मान लिया अभी, यहाँ से A one I cap plus A two J cap plus A three K cap, ये मान लिया, ठीक है। इसी प्रकार सदिश बी का मान, तो सदिश बी का मान क्या आएगा, B one I cap plus B two J cap plus B three K cap आएगा। इसी प्रकार सदिश सी का मान आ जाएगा, क्या आएगा अभी यहाँ से C one I cap plus C two J cap plus C three K cap आएगा, ठीक है। ये तीनों आ गई। अब इनका हमें क्या करना है, देखो बी क्रॉस सी करना है, बी क्रॉस सी करना है, तो यहाँ से लिख लो B cross C, B cross C करेंगे, पहले आई कैप के अकॉर्डिंग करते हैं हम, देखो आई क्रॉस आई करते हैं, आई क्रॉस आई, इसका मान हमेशा कितना आता है अभी, शून्य आता है। क्रॉस प्रोडक्ट में दो समान सदिशों का क्रॉस प्रोडक्ट करते हैं, उनका क्या आता है, जीरो आंसर आता है, ठीक है ना। तो यहाँ से करेंगे, देखो आई कैप को छोड़ के कितना आएगा अभी, B two C three, B two C three minus minus C two B three, यही आएगा ना। यहाँ से क्या आ जाएगा, आई कैप आ जाएगा, प्लस का, अब देखो माइनस का जे आता है उसको प्लस को करने के लिए पहले हम मल्टीप्लाई किसकी कर देंगे अभी, यहाँ से कर देंगे ये B three C one B three C one minus B one C three, B one C three, और यहाँ से क्या आ जाएगा जे कैप प्लस का के कैप के लिए देखो ये के कैप है ना, तो B one C two, B one C two minus C one B two, C one B two, किसका आ गया बी है के कैप का आ गया। तो बी क्रॉस सी का क्रॉस प्रोडक्ट आ गया ये। अब हमें क्या करना है, ए के साथ में डॉट प्रोडक्ट करना है इसका, तो सदिश A dot product B cross C, यहाँ से क्या आंसर आएगा देखो, इस एक ये आई कैप है, यहाँ से भी क्या आई कैप है, यानी दो समान सदिशों का डॉट प्रोडक्ट करते हैं तो उसका आंसर कितना आता है अभी वन। दो समान सदिशों का डॉट प्रोडक्ट करते हैं उसका आंसर कितना आता है वन, और दो समान सदिशों का क्रॉस प्रोडक्ट करते हैं तो उसका आंसर कितना आता है जीरो। ये आपको ध्यान में रखना है ऑलवेज। तो यहाँ से कितनी मान आएगी देखो, आई कैप आई का मान कितना आ जाएगा वन, तो यहाँ से ए वन यहाँ से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो B two C three minus C two B three आ गया। यहाँ से कितना आ जाएगा A two B three C one minus B one C three. इसी प्रकार यहाँ से देखो क्या आ जाएगा A three, A three B one C two minus C one B two. Clear है सबके, क्लियर है ना इतना? तो इसको और हम किस प्रकार से आगे लिख सकते हैं वो देखो, तो इसको लिख सकते हैं ए डॉट प्रोडक्ट है बी क्रॉस सी, इसको हम बॉक्स के रूप में लिखते हैं ना, सदिश ए सदिश बी और सदिश सी। यहां से क्या लिख सकते हैं देखो, A one A two A three, A one A two A three आ गए यहां से। ये देखो बी टू बी थ्री, यहां से क्या है बी वन बी टू, ये रहा। मैं यहाँ पे लिख दूं देखो B one B two B three, इस बी के जो सी के क्या लिख दूं मैं C one C two C three. यहाँ से देखो मान क्या आएगा, ए वन के लिए हम कर रहे हैं, ए वन के लिए ये रहा B two C three, B two C three minus minus C two B three, C two B three. Clear है। ए टू के लिए लेते हैं देखो, ए टू के लिए माइनस का ए टू आता है ना, उसको यहाँ पे प्लस लिख दिया तो ये ले लेंगे यहाँ से C one B three, C one B three minus B one C three, same ऐसे ए थ्री के लिए। तो ये हमेशा आपको ध्यान में रखना है, हमेशा आपको ध्यान में रखना है। तो अदिश त्रिक गुणनफल क्या होता है, यानी दो सदिशों का, दो सदिशों का सदिश गुणनफल, इसको हम यहां से लिख सकते हैं, दो सदिशों का सदिश गुणनफल से तीसरे सदिश का अदिश गुणन, या इसको हम क्या बोलते हैं, डॉट प्रोडक्ट, डॉट प्रोडक्ट यही होता है इसका। तो अदिश त्रिक गुणनफल क्या होता है, दो सदिशों का सदिश गुणनफल लिखना है यहाँ पे, दो सदिशों का सदिश गुणनफल, दो सदिशों का सदिश गुणनफल से तीसरे सदिश का अदिश गुणन यानी डॉट प्रोडक्ट होता है। यहां तक बात समझ में आ गई क्लियर सबकी। अब देखो ये जो बॉक्स प्रोडक्ट लिखे है ना आप, सदिश ए सदिश बी सदिश सी, इसके बारे में मैं बात करता हूँ। अगर यहाँ पे मैं सदिश दो सदिश समान हो जाए तो इसका मान क्या आएगा, जीरो आ जाएगा। इसका मान क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, यह ध्यान रखना है। तो दो सदिश समान होने होने पर, दो सदिश समान होने पर अदिश त्रिक गुणनफल क्या होगा, शून्य होगा। तो दो सदिश समान होने पर अदिश त्रिक गुणनफल, अदिश त्रिक गुणनफल, त्रिक गुणनफल शून्य होगा। तो अदिश त्रिक गुणनफल क्या होगा, शून्य होगा। कब, यदि ये दो सदिश समान हो जाए तो। अब बात करें इनका, हम अगर क्रम चेंज करें, ए का बी से बी का सी से, तो क्रम हमेशा चक्रीय क्रम में चेंज होगा, चक्रीय क्रम में चेंज होगा भी। कैसे देखो, ए ये हमें ले लिया, यहां से ए है, यहां से बी है, सदिश ए सदिश बी और यहां से ये सदिश सी। तो ए से बी जा सकते हैं, बी से सी, सी से ए। तो कहने का अर्थ है ए बी सी क्रम आ जाएगा, वापस सी से ए आ जाएंगे, पर हम कभी यह नहीं कर सकते चेंज बी और ए। अगर ये चेंज चेंज करेंगे यहाँ से डायरेक्ट है तो हमारा जो मान आएगा वो माइनस में आ जाएगा। मान क्या आएगा आगे, माइनस में आएगा। किसका, अदिश त्रिक गुणनफल का मान क्या आ जाएगा, माइनस में आ जाएगा। इनका स्थान परिवर्तित करते हैं, अगर क्रम में चेंज करते हैं, क्रम में, चक्रीय क्रम में, तब तो कोई दिक्कत नहीं है, तब तो हमें कोई दिक्कत नहीं होगी इसका, तब तो हमें कोई दिक्कत नहीं है। इसका ऐसे कर सकते हैं, देखो C cross A cross B, ये तो क्रम है, चक्रीय क्रम है, सी से सी के बाद में ए आएगा, ए के बाद में बी आएगा, ठीक है ना, तब हमें कोई दिक्कत नहीं होगी। अगर हम यहाँ से ऐसे कर दें इसका मान, ये तो दोनों इक्वल होंगे, ये सदिश ए है, सदिश बी, सदिश सी का बॉक्स प्रोडक्ट है, इसको हम यहाँ से ऐसे लिख दें कैसे, बी ए और सी, तब इसका मान माइनस आएगा। यहाँ ध्यान ये रखना है, तब इसका मान कितना आएगा, माइनस आएगा यहाँ से।
क्लियर है इतना? ये तो हुआ आपका अदिश त्रिक गुणनफल। तो अदिश त्रिक गुणनफल हो गया आपके, ये लिख लो फटाफट, उतार लो भी इसको। आगे फिर करते हैं सदिश त्रिक गुणनफल, सदिश त्रिक गुणनफल। ठीक है, आगे करें। अब हमें क्या करना है, सदिश त्रिक गुणनफल, सदिश त्रिक गुणनफल ये क्या होता है अभी, Vector triple product, vector triple product ये होगा ना इसका, VECTOR TRIPLE PRODUCT। वहां पे क्या पढ़ा था, स्केलर, तो VECTOR TRIPLE PRODUCT ये होगा। VECTOR TRIPLE PRODUCT में यहाँ पे भी हमारे पास तीन सदिश हैं, सदिश ए, सदिश बी, सदिश सी। तो सदिश त्रिक गुणनफल का अर्थ है जो हमारा फाइनल रिजल्ट आएगा उसका कौन सी राशि प्राप्त होगी, वो सदिश राशि प्राप्त होगी। यानी हम ये कह सकते हैं दो सदिशों का सदिश गुणन, दो सदिशों का सदिश गुणन तीसरे सदिश से सदिश गुणन, ये यही होता है सदिश त्रिक गुणनफल। तो हमें राशि प्राप्त होगी वो कौन सी होगी, सदिश राशि प्राप्त होगी भी यहाँ से। ठीक है, अब इसको हम लिखते हैं, देखो A cross B cross C या A cross B cross C, इस प्रकार से भी लिख सकते हैं। ठीक है, ये बहुत महत्वपूर्ण है आपके लिए, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है सदिश त्रिक गुणनफल। आगे इनका बहुत उपयोग होगा। हम सेकंड एक्सरसाइज में वहाँ पे क्वेश्चन करेंगे ना इसका सदिश कलन का, सेकंड एक्सरसाइज में वहाँ पे कुछ प्रॉपर्टी हैं, कुछ आइडेंटिटी हैं, उसमें इसका प्रयोग होगा। वहाँ पे आइडेंटिटी आएगी, वहाँ पे इनका प्रयोग होगा, इनको अच्छे से याद कर लेना। सदिश त्रिक गुणनफल क्या होता है, इनका मान कैसे प्राप्त करते हैं।
देखो सदिश A cross B cross C, इसका गुणन का करने का तरीका देखो किस प्रकार से करते हैं। हम ए और सी का क्या करेंगे, डॉट प्रोडक्ट करेंगे, इनका जो रिजल्ट आएगा ए सी का डॉट प्रोडक्ट है और सदिश बी का अदिश गुणनफल माइनस। अब क्या होगा, ए और बी का डॉट प्रोडक्ट और सी का अदिश गुणन, ये रिजल्ट आएगा इसका। क्या आएगा, ये रिजल्ट आएगा यहां से। ये याद रखना है हमेशा आपको, इंपॉर्टेंट है ये एकदम आपके लिए। आगे बहुत सारे क्वेश्चन इसी के द्वारा हमें सॉल्व करने, बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व करने इसी के द्वारा, तो इन प्रॉपर्टी को याद रखना है, इस प्रॉपर्टी को, इस सदिश त्रिक गुणनफल को आपको याद रखना है अभी यहाँ से। ठीक है, याद रख लोगे क्या इनको? हम्म, कोई एग्जांपल ले रहे थे, कोई क्वेश्चन देखो। सदिश ए का मान हमें क्या दे रखा है, आई प्लस जे प्लस के दे दिया, ठीक है, I plus J plus K cap दे दिया। सदिश बी का मान कोई भी ले लो आप अपनी तरफ से, कोई भी मान two I cap minus J cap plus K cap. इसी प्रकार सदिश सी का मान यहाँ से आप आई जे के भी ले सकते हो, कुछ डिफरेंस भी ले सकते हो। देखो हम यहाँ से ले लेते हैं सदिश ए का मान I plus two J plus K cap. अब इसका हमें क्या करना है, देखो यही निकालना है, A cross B cross C निकालना है। तो इसको हम किस प्रकार से निकालेंगे ये देखो, अभी किस प्रकार से निकालेंगे, इसका आंसर हमें ये निकालना है। तो आंसर का अर्थ देखो, सदिश गुणन का होता है A cross B cross C, इसका मान क्या होता है, अभी हमने अभी पढ़ा है। तो ए और सी का क्या होता है डॉट प्रोडक्ट, और बी से क्या होता है अदिश गुणन, माइनस ए और बी का डॉट प्रोडक्ट और सी से क्या होता है अदिश गुणन। तो इनका मान निकालेंगे, ए और सी का मान निकाल देंगे हम, ठीक है, बी और सी का मान निकाल देंगे, जो रिजल्ट आएगा उसको हम लिख देंगे। तो ए और सी का यहाँ से कितना मान आएगा अभी देखो, ए और सी करते हैं हम, ये रहा। इसका हमें करना क्या है, डॉट प्रोडक्ट करना है। आई कैप का आई कैप से करेंगे, कितनी वैल्यू आएगी अभी, वन आएगी ना, आई कैप से I cap one plus J cap से जे कैप की यहाँ से टू आ जाएगी, देखो वैल्यू, के कैप से के कैप की वन, तो कितने मान आ गए वैसे फोर आ गया। तो डॉट प्रोडक्ट में क्या होता है, अदिश गुणन होता है डॉट, डॉट प्रोडक्ट में, ये ध्यान रखना है। क्या होता है अभी, अदिश गुणन होता है। इसी प्रकार देखो ए डॉट बी का नाम निकालना है हमें, किसका निकालना है, ए डॉट बी का निकालना है। तो कैसे करेंगे इसको, ए डॉट बी, ये रहा। अब इसका निकालेंगे क्या मान आएगा, देखो ए और बी का डॉट प्रोडक्ट कर देंगे यहाँ से, वन से आई कैप से आई कैप से किया टू, यहाँ से क्या माइनस का वन और यहाँ से क्या प्लस का वन, कितना मान आया अभी दो आ गया। इसका भी कितना मान आ गया, दो आ गया। अब हमें करना क्या है, मान किसका निकालना है, A cross B cross C का मान निकालना है हमें। तो इसका मान क्या आ जाएगा, यहाँ से हम जो वैल्यू आई क्या चार, इसको हमें बी से क्या करना है अदिश गुणन, तो बी से मल्टीप्लाई कर दो इसको, आठ आई कैप माइनस चार J cap plus four K cap. यहाँ से देखो प्लस माइनस का चिन्ह है, माइनस का लगा दो, इसका कितना है टू, टू से मल्टीप्लाई कर दो इसको, two I cap minus four J cap minus two K cap, ये आ गया। कितना आंसर आया, आठ आई कैप में से टू आई कैप गया तो सिक्स आई कैप हो गया, यहाँ से माइनस का आठ जे कैप हो गया और प्लस का टू के कैप हो गया। ये आंसर आ गया इसका फाइनल रिजल्ट। तो इस प्रकार से इन क्वेश्चनों को हम सॉल्व कर सकते हैं, ध्यान रखना है, ठीक है ना। इनको इस प्रकार से सॉल्व करना है। अभी क्लियर है आपके एक सबके एकदम। ये आपका था एक अदिश और सदिश त्रिगुणनफल का, अदिश त्रिगुणनफल सदिश त्रिगुणनफल, इनकी प्रॉपर्टी को अलग से मैंने इसलिए बताया क्योंकि इनका प्रयोग आपको हर जगह देखने को मिलेगा, इनका प्रयोग आपको हर जगह देखने को मिलेगा, ठीक है। समझ में आ गया ना अब तो। यो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इन, इनका भी आगे क्वेश्चन इसी प्रकार से सॉल्व करते हैं हम, इसी का भी यूज होगा। अगर हमें ये दे रखा है सदिश ए डॉट प्रोडक्ट करना है दो सदिशों के सदिश गुणन से, तो इसको हम डायरेक्ट इस प्रकार से भी निकाल सकते हैं, ये भी ध्यान रखना, ठीक है। अब अगली क्लास में हम क्या करेंगे, हमारी बुक स्टार्ट करेंगे, डिफरेंशिएशन ऑफ वेक्टर्स करेंगे, ठीक है। अगली क्लास में मिलते हैं तो।